Welcome in Dream High Academy. ये वीडियो जो कल JKSSB ने एक अपडेट और नोटिफिकेशन निकाली थी कि आपको प्रेफरेंस देनी होगी। जी हाँ, तो प्रेफरेंस आपको कैसे देनी है, इसकी क्या बेनिफिट्स है, ये कैसे आपको हेल्प कर सकता है सिलेक्शन होने में। जी हाँ, सिलेक्शन में आपको कैसी मदद कर सकता है। बहुत सारे क्वेश्चंस आपको यहाँ पे नज़र आते होंगे। जी हाँ, ये कमेंट में मुझे क्वेश्चन पूछा गया था और मैंने वहाँ से इसको यहाँ पे लाया है। यहाँ पे क्वेश्चन एक ने पूछा था, अगर कोई प्रेफरेंस नहीं देगा तो क्या होगा। जी हाँ, क्योंकि ऐसे कुछ होंगे जिनको पता ही नहीं होगा इस बारे में। तो देखिएगा, हमारा मकसद ये है कि आप तक वीडियो पहुंचाना, और उस पर अगर मैं आपके ही क्वेश्चन को आंसर देने बैठता तो शायद सिर्फ आपको ही पता चलता। तो इस बुनियाद पे कुछ लोगों को पता नहीं होगा, तो इस पे मैंने कहा कि हम वीडियो बनाएंगे और डिटेल्ड वीडियो होगा। नो डाउट इसमें पाँच छः मिनट्स लगेंगे, लेकिन ये डिटेल्ड वीडियो होगा और आपकी जो सिलेक्शन में एक बहुत बड़ा किरदार ये प्ले करेगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। शुरुआत में आपको पता होना चाहिए कि कितने पोस्ट थे। जी हाँ, टोटल जो यूटी कैडर के पोस्ट थे ये है 463 पोस्ट डिवीजन कैडर के। जी हाँ, इसमें जम्मू डिवीजन और कश्मीर डिवीजन को मिला के 3161 पोस्ट थे। उसमें कश्मीर डिवीजन के लिए उन्होंने जम्मू डिवीजन के लिए 1545 पोस्ट्स, उसके साथ साथ कश्मीर डिवीजन के लिए 1616 पोस्ट्स रखा है। डिस्ट्रिक्ट कैडर के लिए डिफरेंट पोस्ट से 4951 पोस्ट से। अब आपको यहाँ पे पता चलेगा कि प्रेफरेंस से क्या फ़ायदा होगा। जी हाँ, आपने देखा होगा जो आपका एग्ज़ाम था वो 100 मार्क्स का था, लेकिन उसमें जो एक्चुअल वेटेज है वो 85 मार्क्स की वेटेज होगी। आप ये समझिए कि आपका जो रिटन टेस्ट था वो 85 मार्क्स था। किसके लिए? जो यूटी कैडर के लिए प्रेफरेंस देंगे, जो यूटी कैडर के लिए प्रेफरेंस देंगे उनका जो एक्चुअल एग्ज़ाम था वो 85 मार्क्स था। यहाँ पे प्रेफरेंस के बुनियाद पे कोई आपको यहाँ पे पॉइंट नहीं मिलने वाला है। देखिएगा, अगर आपके ख़ानदान में कोई अनएम्प्लॉयड है, यानी आपकी फैमिली में अब तक कोई गवर्नमेंट जॉब नहीं करता है, अगर आपका भाई करता है, जी अगर आपका भाई करता है तो आपको जॉब नहीं, तो आपको पाँच मार्क्स नहीं मिलेंगे। हो गए एटी फाइव प्लस फाइव हो गए नाइन्टी। वुमेन अगर होगी, ऑर्फन वुमेन होगी, विडोड होगी, जुडिशली सेपरेटेड होगी, तो उसको पाँच मार्क्स मिलेंगे और हो गए नाइन्टी फाइव। जी हाँ, उसके साथ साथ थर्ड कैटेगरी आती है कैजुअल लेबर्स की, और उनकी जो एक्चुअल अगर कैजुअल लेबर्स होंगे उनके क्या कहा जाता है कि उनको पाँच साल हुए होंगे, पाँच साल से ज़ायद वक्त हुआ होगा as a work casual labour उन्होंने काम किया होगा, लेकिन उनको प्रूफ देना होगा, वेजेस प्रूफ उनको लाना होगा, और ये वेजेस प्रूफ जो है वो एक जो है उनका जो है तहसीलदार देगा, जो कंसर्न डिपार्टमेंट होगा डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट से, वही आपको देगा एक सर्टिफिकेट, उससे उसके बुनियाद पे आपको पाँच मार्क्स मिलेंगे। तो आपके जो टोटल मार्क्स जो है वो हंड्रेड हो जाएंगे। लेकिन डिविजनल कैडर के लिए बहुत डिफरेंट रोल है। इसमें आप देख सकते हो कि डिविजनल कैडर के लिए, डिवीजन कैडर का मतलब यहाँ पे कि आप जम्मू से भी बिलोंग करते हो या कश्मीर से भी, चाहे आप जम्मू से हो या कश्मीर से हो। टोटल जो आपका रिटन टेस्ट हुआ है वो 80 मार्क्स की उसकी वेटेज है। नो डाउट आपने 100 मार्क्स का दिया, लेकिन उसके जो पॉइंट्स है वो 80 पॉइंट्स होंगे, यानी 80 मार्क्स होंगे। ऑन डोमिसाइल सर्टिफिकेट, जी हाँ, अगर आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट है और उस डोमिसाइल सर्टिफिकेट के बुनियाद पे लिखा होगा कि आप किस डिवीज़न से बिलोंग करते हो। मान लो अगर आप कश्मीर डिवीज़न से हो और आपने जम्मू डिवीज़न को अप्लाई किया, आपको पाँच मार्क्स नहीं मिलेंगे। होम डिवीज़न, जी हाँ, अगर आपने प्रेफरेंस आपको देने, अगर होम डिवीज़न को आपने प्रेफरेंस दिया तो आपको पाँच मार्क्स का एडिशनल वेटेज मिलेगा। याद रखिएगा, अगर आपने पाँच मार्क्स जो है अपने अपने डिवीज़न में प्रेफरेंस दिया तो आपको पाँच मार्क्स का एडिशनल वेटेज मिलेगा। हो सकता है आप में से कोई ऐसा करेगा कि वो एडिशनल वेटेज के लिए पाँच मार्क्स के लिए वो कश्मीर डिवीज़न अगर वो रहता है कश्मीर में, वो जम्मू में अप्लाई करेगा, जम्मू प्रेफरेंस दिखाएगा, लेकिन उसको पाँच मार्क्स नहीं मिलेंगे। रिमेंबर it. उसके साथ ये है, who has given preference to his home division. देखिएगा अस्सी मार्क्स पहले रिटन टेस्ट के थे और पाँच मार्क्स प्रेफरेंस के, कितना हो गया एटी फाइव। उसके साथ साथ फिर पाँच मार्क्स हो गए वही जो आपको तीन कैटेगरीज मैंने ऊपर बताया, कैजुअल लेबर्स की पाँच मार्क्स, एम्प्लॉयमेंट अगर आपके घर में नहीं उसके पाँच मार्क्स, उसके साथ साथ अगर कोई वुमेन जुडिशियली सेपरेटेड होगी, ऑर्फन होगी, उसको पाँच मार्क्स हो गए, टोटल हंड्रेड मार्क्स। अब बात करते हैं डिस्ट्रिक्ट कार्डर के लिए, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा मार्क्स यहीं पे मिलने वाले हैं आपको। जी हाँ, अगर आपको देखिएगा डिस्ट्रिक्ट कार्डर में आपको पहले आपको ये पता होना चाहिए कि आपको प्रेफरेंस देने में क्या फ़ायदा मिलेगा। आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हो। अगर आपका स्कोर, अगर आपका स्कोर कम है, अगर आपने पाँच मार्क्स एडिशनल हासिल करने हैं तो आपको प्रेफरेंस दिखानी होगी अपने डिवीज़न की तरफ। अगर आपको डिवीज़न से दूर रहना है तो अगर आपको अपने डिवीज़न में अप्लाई नहीं करना है तो आपको पाँच मार्क्स नहीं मिलेंगे। ये था डिवीज़न के रिलेटेड। लेकिन डिस्ट्रिक्ट कार्डर के रिलेटेड आपको कितने मार्क्स होंगे देखिएगा, डिस्ट्रिक्ट कार्डर में रिटन टेस्ट होगा 75 मार्क्स का। इससे पहले आप हमारे चैनल पर रोज़ आते हो, देखते हो, बहुत अच्छा है, सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और लाइक करना आप कंजूसी करते हो लाइक करने में तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। इस तरह की इन्फॉर्मेशन हम आप तक पहुंचाते हैं, कोशिश कर लेते हैं एक रिसर्च बेसिस आपको इन्फॉर्मेशन पहुंचे। उसके साथ साथ आपका जो करंट और करेक्ट जो है कट ऑफ वो हम कोशिश करेंगे बताने के लिए, क्योंकि हमने एक पोल जो है कल स्टार्ट किया है। हमारे आप चैनल पे जा सकते हो, Dream High Academy की जो चैनल है वहाँ पे कम्युनिटी में जा सकते हो और वहाँ पे आपको पता चलेगा, पोल पे आपको खुद अंदाज़ा होगा आपकी कैटेगरी के हिसाब से अपना कैटेगरी आप सेलेक्ट कीजिए वहाँ पे और पोल दीजिए कि आपने कितने मार्क्स अटेंड किया है। तो उस बेसिस पे हम लोग डिटेल वीडियो निकालेंगे कि आपका जो कट ऑफ जो है वो JKSSB Class-IV के एग्जाम में क्या रहने वाला है। उसके साथ साथ अब डिस्ट्रिक्ट कैडर की बात करते हैं। डिस्ट्रिक्ट कैडर में रिटन टेस्ट जो है वो 75 मार्क्स का होगा। रिमेंबर it, 75 marks का। नो डाउट आप क्वेश्चंस हमें पूछोगे कि 100 मार्क्स आपने दिए, आपने दिए थे, लेकिन JKSSB जो है वो उसके जो एक्चुअल पॉइंट्स होंगे 100 मार्क्स के 80 पॉइंट्स होंगे। आप ये मार्क्स ही बोल रहे हैं लेकिन पॉइंट्स 80 होंगे।
आप ये भी कह सकते हो उसका जो एक्चुअल वेटेज है हंड्रेड मार्क्स का वो होगा seventy five, seventy five marks होंगे वेटेज। उसके साथ साथ आपको अगर आपके पास डोमिसाइल है, on the basis of domicile certificate ten marks, देखिएगा कितना फ़ायदा है आपको, ten marks will be given to those, जी हाँ, जो अपने डिस्ट्रिक्ट को प्रेफरेंस देंगे। अगर आप जम्मू डिस्ट्रिक्ट के हो, अगर आपने जम्मू डिस्ट्रिक्ट को प्रेफरेंस दिखाई तो आपको दस मार्क्स मिलेंगे। आप किसी भी डिस्ट्रिक्ट से हो, किसी भी डिस्ट्रिक्ट से मतलब है अगर आपने अपना डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस किया तो आपको टेन मार्क्स एडिशनल मिलेंगे। Remember it once again, I am repeating it. अगर आपने अपने डिस्ट्रिक्ट में अप्लाई किया है, यानी प्रेफरेंस अगर आपने अपने डिस्ट्रिक्ट को दिखाया, रिटन टेस्ट डिस्ट्रिक्ट कार्डर के लिए सेवेंटी फाइव मार्क्स का है, उसके साथ साथ टेन मार्क्स आपको एडिशनल दिए जाएंगे अपने डिस्ट्रिक्ट में प्रेफरेंस दिखाने के लिए, क्योंकि आपके डोमिसाइल सर्टिफिकेट पे ये लिखा होगा कि आपकी डिस्ट्रिक्ट क्या है, तो उस बुनियाद पे आपको टेन मार्क्स दिए जाएंगे। हो गए सेवेंटी फाइव प्लस टेन हो गए एट्टी फाइव, जी हाँ। तो बाकी जो है पाँच मार्क्स आपको दिए जाएंगे आप, आपके घर में अगर कोई जॉब नहीं करता है उसके बुनियाद पे। उसके साथ साथ अगर आप कैजुअल लेबर हो, पाँच मार्क्स उसके बुनियाद पर दी, दी जाएंगी, तो हो गया नाइन्टी फाइव और फाइव मार्क्स आपको दिए जाएंगे अगर आप वुमेन हो, विडोड वुमेन हो, ऑर्फन हो और जुडिशली सेपरेटेड वुमेन हो, उसके साथ साथ आपको पाँच मार्क्स दिए जाएंगे। तो आप इसको एक बार फिर देख लीजिएगा, इस वीडियो को रिमेंबर कीजिएगा अच्छी तरह से और अपने में ये बात रख लीजिएगा कि क्या फ़ायदा है हमें डिस्ट्रिक्ट कार्डर को प्रेफरेंस देने से। जी हाँ, डिस्ट्रिक्ट कार्डर को अगर आपने प्रेफरेंस दिया तो आपको टेन एडिशनल, अपना होम डिस्ट्रिक्ट को अगर आपने प्रेफरेंस दिया ना अपने होम डिस्ट्रिक्ट को, तो आपको दस मार्क्स एडिशनल मिलेंगे। उसके साथ साथ अगर आपने यहाँ पे डिवीज़न कार्डर को अगर आपने सेलेक्ट किया होम, मतलब अपने होम डिवीज़न में अगर आपने जम्मू डिवीज़न या कश्मीर डिवीज़न को आपने सेलेक्ट किया तो आपको पाँच मार्क्स होम डिवीज़न के मिलेंगे प्रेफरेंस बेसिस पे। ये था प्रेफरेंस के रिलेटेड। तो आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हो कितना आपको इसमें हेल्प मिलेगा, क्योंकि आप एडिशनल में इसमें मार्क्स हासिल करते हो, चाहे दस चाहे पाँच, लेकिन कुछ ना कुछ आपको मार्क्स हासिल होते हैं। उसके साथ साथ हमने जम्मू कश्मीर जो बाकी एसएसबी की तरफ से एग्जाम्स लिए जाते हैं, खासतौर पर एफए के लिए, जेए के लिए, फाइनेंस सब इंस्पेक्टर के लिए, तो तमाम जो है कोर्सेज हम फ्री कराते हैं। उसके लिए आप हमारे telegram channel पे जा सकते हो, Dream High Academy पे, और वहाँ पे फ्री PDf NOTES हासिल कर सकते हो फॉर कंप्यूटर्स, कंप्यूटर्स सेक्शन के लिए, और उसके साथ साथ अकाउंटेंसी के लिए, उसके साथ साथ जीएस का भी हम मटेरियल आपको पहुंचा रहे हैं। तो आप ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हमसे वो हासिल कर सकते हो। Thank you students.